नमस्कार, मैं प्राध्यापक Savita Aher F I B A इस तासिका में आप लोगों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत करती हूँ। इसकी पूर्व तासिका में हम लोगों ने कहानी की परिभाषा, कहानी का स्वरूप एवं कहानी के तत्व इस विषय पर चर्चा की हुई है। आज की तासिका में जो हमारी कार्यसूची है वो इस तरह से है। प्रथमतः हम इस कहानी का जो उद्देश्य है उसके बारे में चर्चा करेंगे, लेखक का परिचय, कहानी की विषय वस्तु और मूल्यांकन, इस तरह से हमारा एजेंडा रहेगा। आज हम जो कहानी पढ़ने वाले हैं उसका शीर्षक है Idgah और लेखक है प्रेमचंद जी। Idgah अर्थात जिस स्थान पर नमाज पढ़ा जाता है। तो इस कहानी के माध्यम से हम लोगों को जो उद्देश्य लेने हैं वो इस तरह से है। प्रथमतः हम उपन्यास सम्राट प्रेमचंद जी का जीवन परिचय प्राप्त करेंगे, त्योहार का महत्व आप लोगों को समझाएंगे और साथ ही में बच्चों का जो मनोविज्ञान है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। उपन्यास सम्राट प्रेमचंद जी का जन्म 1880 में वाराणसी में लमही गांव में हुआ था। उनका वास्तविक नाम धनपत राय था। वास्तव में वो नवाब राय के नाम से भी लिखते थे, लेकिन जब वो नवाब राय के नाम से लिखते थे उस समय वो उर्दू में लिखते थे। प्रेमचंद जी का बचपन जो है वो अत्यंत आर्थिक विपन्नता में बीता हुआ है, क्योंकि उनके पिता जो जो है वो डाकखाने में क्लर्क थे और उन्हें केवल बीस रुपये तनख्वाह मिलती थी। बढ़ते बढ़ते अर्थात उनके अंतिम समय तक उनकी तनख्वाह केवल चालीस रुपये हो चुकी थी। दुर्भाग्यवश प्रेमचंद जब छोटे थे उस समय उनकी माता का देहांत हो गया और उसके बाद घर में विमाता आ गई। वैसे ही प्रेमचंद जो है उनके पिता बहुत सज्जन थे, विचारशील व्यक्ति थे, लेकिन आप लोग जानते हैं कि कभी-कभी अनजाने में हमसे गलती हो जाती है। उसी तरह से उनके पिताजी से भी गलती हो गई और फिर जब प्रेमचंद जी नौवीं कक्षा में पढ़ते थे उस समय उन्होंने प्रेमचंद जी का ब्याह कर दिया। जब बेटे का ब्याह हो गया तो उसके बाद उनके पिताजी काफ़ी बीमार हो गए और लगभग छः महीने बीमार रहे। अब जो कुछ लई पूंजी थी वो बीमारी में खर्च हो गई और जो कुछ बचा था वो सारा उनके अंतिम क्रियाक्रम में खर्च हो गया। अब जब पिताजी चल बसे हैं तो प्रेमचंद जी पर बहुत जिम्मेदारियां आ चुकी है। देखिए कि नौवीं कक्षा में पढ़ने वाला लड़का, उस पर खुद की पत्नी की जिम्मेदारी है, विमाता की जिम्मेदारी है और विमाता की जो दो संतानें हैं उनकी जिम्मेदारी भी उनके कंधे पर आ चुकी है। और इस तरह से उन्होंने अपनी मैट्रिक की परीक्षा वाराणसी में दी हुई है।
उन्होंने बीए तक की शिक्षा ग्रहण की और उसके बाद वो असहयोग आंदोलन में सम्मिलित हो गए। अब देखिए, जब पिताजी चल बसे हैं तो पढ़ने की धुन है, उन्होंने सपना देखा था कि मैं एमए करूँगा, वकील बनूँगा, लेकिन इतनी जिम्मेदारी आने के बाद उन्हें नौकरी करनी पड़ी है। लेकिन आज नौकरी मिलना जितना दुष्प्राप्य है उतना ही उस समय भी था। उन्हें दस बारह रुपए की नौकरी तो मिल जाती थी, लेकिन दस बारह रुपए में इतना बड़ा परिवार संभालना उनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल था। और इस तरह से जब वो असहयोग आंदोलन में सम्मिलित हो गए महात्मा गांधी जी के साथ मिलकर, तो उन्होंने नौकरी से इस्तीफ़ा दे दिया। अब जब नौकरी से इस्तीफ़ा दे दिया है तो पूरी तरह से वो लेखन कार्य के प्रति समर्पित हो गए हैं। लगभग 1901 में उन्होंने अपना पहला उपन्यास लिखा है, 1902 में उन्होंने अपना दूसरा उपन्यास लिखा है और 1907 में उन्होंने गल्पे लिखना शुरू किया है। गल्पे ये उर्दू शब्द है जिसका मतलब होता है कहानी। उनकी सबसे पहले कहानी है संसार का सबसे अनमोल रतन। अब ये कहानी प्रकाशित होने के बाद उन्होंने और पांच कहानियाँ लिखी और ये पांच कहानियाँ उन्होंने सोज़े वतन नाम से प्रकाशित की। जब सोज़े वतन प्रकाशित हो गया तो उस समय परतंत्रता का आंदोलन शुरू था और इस तरह से इन कहानियों में उन्होंने स्वदेश प्रेम का महिमा का गुणगान किया हुआ था। उस समय प्रेम जी डिप्टी इंस्पेक्टर थे और एक दिन अचानक उन्हें जिलाधीश साहब का बुलावा हुआ। वो चले गए और जब वहाँ पर गए तो सामने सोज़े वतन की एक प्रत रखी हुई थी। उस प्रत को देखकर ही प्रेमचंद जी समझ गए कि मुझे क्यों बुलाया है। और जिलाधीश साहब ने उनसे पूछा कि क्या बता सकते हो सोज़े वतन इस कहानी के लेखक आप ही हो, क्योंकि उन्होंने नवाब राय से नाम लिखी थी। उन्होंने स्वीकार कर लिया कि ये कहानी मैंने लिखी है और इस तरह से जिलाधीश साहब ने कहा कि देखो, अंग्रेज़ों की अमलदारी में हो, ये तुम्हारा भाग्य है, अगर मुगलों की अमलदारी में होते तो तुम्हारे दोनों हाथ काट दिए जाते। और इस तरह से सोज़े वतन की लगभग एक हज़ार प्रतियां उन्होंने छपवाई हुई थी। अब तक केवल तीन सौ प्रतियां बिकी थी, सात सौ प्रतियां जमा कर दी गई और उनको जला दिया गया। और उन्हें ये भी कहा गया कि आगे से आपको जो भी लिखना है एक शब्द भी आप लिख नहीं सकते जब तक आप लोगों को इज्जत इजाज़त नहीं मिले। और इस तरह से प्रेमचंद जी अपने जीवन में हमारे लिए एक समृद्ध विरासत छोड़ गए हैं कि जिनके बगैर भारतीय लेखन अधूरा रह जाता है। प्रेमचंद साहित्य को सामाजिक परिवर्तन का एक सशक्त माध्यम मानते थे और इसलिए उनके साहित्य में किसानों, दलितों, वर्ण व्यवस्था और स्त्री की मनोदशा का बहुत सुंदर चित्रण हमें मिलता है। उनका जो लेखन कार्य है उसमें महत्वपूर्ण है उनके उपन्यास। उन्होंने लगभग एक दर्जन उपन्यास लिखे हैं जिसमें निर्मला, गोदान, सेवा सदन, प्रेमाश्रम, रंगभूमि, कर्मभूमि, प्रतिज्ञा ये महत्वपूर्ण है। गोदान तो उनका बहुत सुंदर उपन्यास है। गोदान उपन्यास में उन्होंने होरी के माध्यम से किसानों की जो व्यवस्था है उसका चित्रण किया हुआ है। निर्मला जो है ये बाल जटरा विवाह पर आधारित है। उन्होंने जो कहानियाँ लिखी है, लगभग 300 से अधिक कहानियाँ उन्होंने लिखी हुई है और ये कहानियाँ मानसरोवर नाम के खंडों में प्रकाशित हुई है। उनकी जो भी कहानियाँ पढ़ोगे, देखिए आप लोगों ने अब तक अनुभव किया होगा कि आप पहली कक्षा से लेकर अब तक हर साल आप लोगों ने प्रेमचंद जी की कोई ना कोई कहानी पढ़ी है। लेकिन जब हम एक बार उनकी कहानी पढ़ते हैं तो हमेशा हमेशा उनकी कहानियाँ हमारे हृदय पर गहरा छाप छोड़ जाती है। उन्होंने नाटक भी लिखा हुआ है जिसका नाम है करबला और संग्राम। आज हम जो कहानी देखने वाले हैं जिसका शीर्षक है Idgah. जैसे मैंने शुरू में ही कहा कि Idgah का मतलब होता है जिस स्थान पर नमाज पढ़ा जाता है। हमारे कहानी का प्रमुख पात्र है हमीद। आप लोग देख रहे हो कि छोटा सा लड़का है, चार पाँच साल का दुबला पतला लड़का। हमीद, मोहसिन, नूरे, सम्मी, अमीना जो हमीद की दादी है और चौधरी कायम अली, ये हमारे कहानी के प्रमुख पात्र है। जब हमारी कहानी शुरू होती है तो शुरू में ही ईद के दिन का चित्रण किया हुआ है। आप लोग जानते हैं कि रमज़ान महीने में व्रत रखा जाता है और ये व्रत काफ़ी कठिन होता है। तो लगभग तीस रोज़े जब ख़त्म हो जाते हैं तो उस दिन ईद होती है और इस तरह से प्रत्यक्ष ईद का दिन आ चुका है। जब ईद आ चुकी है तो केवल लोग खुश है ऐसा नहीं है, बल्कि चारों तरफ हरियाली छाई हुई है। साथ ही में जो बच्चे हैं वो सबसे अधिक प्रसन्न हैं। सूर्य देवता भी बहुत अधिक खुश लग रहे हैं, जैसे कि साक्षात वो भी सभी लोगों को ईद की बधाई दे रहे हो। और इस तरह से Idgah जाने की तैयारियां हो रही है। किसी के कुर्ते में बटन नहीं है, लेकिन बटन लगाने के लिए घर में सुई धागा नहीं है, इसलिए पड़ोस में जाकर सुई धागा लेकर आ रहे हैं। कुछ लोगों के जूते जो है वो कड़क हो चुके हैं, इसलिए उन्हें तेल लगाना है। तेली के यहाँ जाकर तेल मांगने वो गए हुए हैं और इस तरह से सभी लोग अधिक प्रसन्न हैं। लेकिन बच्चे बिल्कुल चिंतित नहीं हैं। हाँ, इसका कारण यह है कि बच्चों को गृहस्थी की जो चिंता होती है उसे वो अनभिज्ञ है, क्योंकि देखिए ईद है तो शीर खुरमा बनाना है और इसके लिए जो सामग्री लगने वाली है उस सामग्री को इकट्ठा करने की जिम्मेदारी बड़े लोगों पर है। छोटे बच्चों को इसकी कोई चिंता नहीं है, उन्हें तो केवल ईद जाना है, मेले में अनेक वस्तुएं खरीदनी है और शीर खुरमा खाना है। अब देखिए कि चौधरी कायम अली के घर लोगों को जाना है। अब चौधरी कायम अली जो है अगर पैसे नहीं देगा तो क्या हो जाएगा, ईद मुहर्रम में बदल जाएगी। ईद और मुहर्रम में यह फ़र्क होता है कि ईद जो है वो खुशी का त्यौहार होता है और मुहर्रम जो होता है वो करुणा का त्यौहार होता है। और इस तरह से बच्चे जो है उन्हें ईद में जाने के लिए जो पैसे मिले हैं उन्हें वो बार बार निकाल रहे हैं, क्योंकि वो एक तरह से ख़जाना है, पैसे गिन रहे हैं और महमूद जो है उसके पास बारह पैसे है, मोहसिन जो है उसके पास दस पैसे है और हमीद जो है वो सबसे अधिक प्रसन्न है। उसके पास अभी कितने पैसे हमें पता नहीं है, लेकिन खुशी सबसे अधिक उसके पास है। और इस तरह से हमीद जो है उसके पापा इस दुनिया में नहीं है। उसके पिताजी पिछले साल ही हैज़े की भेंट हो चुके हैं और जब पिता गुजर गए तो उसके बाद माँ भी चिंता के मारे दुख में घुलने लगी है और अचानक वो पीली पड़ने लगी है। क्या हो रहा है किसी को बता नहीं सकती थी क्योंकि पति ही नहीं है। और इस तरह से चिंता में घुलते घुलते एक दिन वो मर चुकी है, अर्थात पीलिया की वजह से उसकी माँ का भी देहांत हो चुका है। लेकिन हमीद को ये बताया नहीं गया है क्योंकि अब लोगों को पता है कि छोटे बच्चों को ऐसी बातें नहीं बताई जाती क्योंकि उन्हें सदमा लग सकता है। और अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कि आज भी अगर ऐसी घटनाएं घटित होती है तो छोटे बच्चों को बताया जाता है कि आपके माता पिता अल्लाह के पास गए हैं या ईश्वर पास गए हुए हैं। उसी तरह से हमीद को बताया है कि आपके अब्बा जान जो है वो बहुत रुपए पैसे कमाने गए हैं और आपकी अम्मी जो है वो भी अल्लाह के यहाँ पर गई है। और इस तरह से बच्चों की आशा बहुत बड़ी चीज़ होती है, उनकी आशा राई का पर्वत बना लेती है। और इस तरह से हामिद भी बहुत बड़ी आशा देखता है कि मेरे पिताजी और मेरी माँ आएंगे, मेरे लिए बहुत सारे तोहफे लाएंगे, ढेर सारे पैसे लाएंगे और तब मैं अपने दिल के सारे अरमान पूरे कर लूँगा। अब देखिए Idgah मैदान जाना है, लगभग तीन कोस पैदल जाना है, लेकिन पैदल चलने के लिए वहाँ पर हमीद के पाँव में जूते नहीं हैं, फिर भी प्रसन्नता है। उसने जो टोपी पहन रखी है उसका गोट भी पूरी तरह से काला पड़ा हुआ है, काफ़ी पुरानी है। और इस तरह से उसे इस बात का भी दुख नहीं है कि मेरे पास अच्छे कपड़े नहीं हैं, क्योंकि उसने सोचा है कि अम्मी आने के बाद मैं अपनी सारी अधूरी आशाएं पूरी कर लूँगा। और इस तरह से अमीना अपनी कोठरी में बैठी हुई है, बेचारी रो रही है क्योंकि उसे अपने बेटे की अर्थात हामिद की याद आ रही है। वो सोच रही है कि अगर मेरा बेटा ज़िंदा होता तो क्या ईद इस तरह से आ जाती, और इस तरह से जब मेरे घर में कोई नहीं है तो इस निगोड़ी ईद का मेरे घर में क्या काम है। और इस तरह से ईद के दिन भी उसके घर में पूरी तरह से अंधेरा है क्योंकि बहू और बेटा इस दुनिया से चल बसे हैं। लेकिन फिर भी हामिद की तरफ देखकर आशा की एक किरण उसके मन में जगती है और फिर वो सोचती कि नहीं, मुझे हामिद के लिए जीना है, उसके लिए सब कुछ करना है। अब देखिए कि ईद है, चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, आम आदमी हो, सबके दिल में ईद की खुशी है। और इस तरह से अमीना जो है उसने ईद के लिए आठ पैसे संभाल कर रखे थे।
लेकिन ईद के पहले ही दिन ग्वालन आ जाती है, क्योंकि अमीना जो है वो सोचती है कि मैं हामिद को ज़्यादा कुछ अच्छा नहीं खिला सकती, लेकिन मुझे उसे रोज़ दूध पिलाना चाहिए और इसलिए हामिद के लिए दूध लगाया हुआ है और इसलिए ग्वालन आ गई, उसे दो पैसे देने पड़े हैं। बेचारी ने आठ पैसे संभाल कर रखे हुए हैं। अब उसमें से तीन पैसे उसने हामिद को दिए हैं, क्योंकि मेले में जाएगा तो वहाँ पर उसे कुछ मिठाई खिलौने खरीदने पड़ेंगे और इस तरह से उसे भी खीर बनानी है। उसे लगता है कि मुझे हामिद को अकेले नहीं जाने देना चाहिए, क्योंकि छोटा सा बच्चा है, तीन कोस कैसे चलेगा, उसके पाँव में छाले आ जाएंगे। अगर मैं उसके साथ रहूँगी तो बीच बीच में मैं उसे अपनी गोदी में उठा लूँगी, लेकिन उसे भी खीर बनानी है और इसके पास सामग्री नहीं है, उस सामग्री को इकट्ठा करना है। वह सोचती है कि अगर सामग्री घर में होती तो मैं Idgah मैदान से आने के बाद सेवैयाँ बना सकती हूँ, लेकिन उसकी भी मजबूरी है और इस तरह से वह सोचती है कि थोड़ी सी खीर बना के नहीं चलेगा, क्योंकि चूड़ी हरण आएगी, मेहतारण आएगी, सारे लोग आएंगे और उन सबको मुझे शीर खुरमा देना पड़ेगा। और इस तरह से हमीद दादी से कहता कि आप चिंता मत करिए, मैं अच्छी तरह से जाऊंगा। और इस तरह से अब ये लोग निकल पड़े हैं। गांव से मेला निकल चुका है। हामिद सारे बच्चों के साथ आगे आगे जा रहा है, लेकिन सबसे आगे हामिद है। बेचारा थक ही नहीं रहा है। जब वो आगे निकल जाता है तो किसी पेड़ की छाँव में खड़ा हो जाता है और फिर सोचता है कि पता नहीं ये लोग इतने धीरे धीरे क्यों चलते हैं। और इस तरह से हामिद की खुशी का यहाँ पर कोई ठिकाना नहीं है। अब काफ़ी दूर वो चले गए हैं और प्रत्यक्ष रूप से उन्हें शहर नज़र आने लगा है। आप लोग जानते हैं कि शहर का और गांव का जो परिवेश होता है उसमें काफ़ी फ़र्क होता है। जब शहर नज़र आया है तो बड़ी बड़ी इमारतें उन्हें दिखाई दी है, अदालत दिखाई दिया है, कॉलेज दिखाई दिया है और क्लब घर दिखाई दिया है। अब इन लोगों ने जब ये सब देखा तो इस बात पर उनकी चर्चा होने लगी है। सबसे पहले उन्हें बड़े बड़े इमारतें दिखाई दी, उसके आजू बाजू में उन्हें चार दीवारी दिखाई दी। चार दीवारी का मतलब होता है वॉल कंपाउंड, और वहाँ पर उन्हें आम और लीची के पेड़ नज़र आते हैं। जब बच्चों ने पेड़ पर आम देखे, लीची देखी तो कंकड़ उठाया और उसे मारा और फिर उसे खाने का मज़ा लिया। जब माली ने यह देखा तो वहाँ पर दौड़ा दौड़ा आया और बच्चों ने मिलके उस माली को उल्लू बनाया। जब वो आगे चले गए हैं तो उन्हें कॉलेज दिखाई दिया। जब उन्होंने कॉलेज देखा तो वहाँ पर उन्हें काफ़ी बड़े बड़े नज़र लड़के नज़र आए जिनकी दाढ़ी और मूछ थी। फिर हामिद मोहसिन वगैरह सोचते हैं कि इतने बड़े हो चुके हैं फिर भी पढ़ते हैं, इतना पढ़ के क्या करेंगे, ये तो लड़के नहीं हैं, ये तो आदमी हैं। और इस तरह से हामिद जिस मदरसे में पढ़ता है, मदरसा अर्थात उर्दू स्कूल, तो उसमें भी तीन ऐसे बड़े लड़के हैं लेकिन उन्हें कुछ भी नहीं आता है। और फिर हामिद सोचता है कि मेरे स्कूल में जैसे लड़के हैं शायद वैसे ही लड़के इस कॉलेज में भी होते होंगे। जब आगे निकल पड़े हैं तो उन्हें वहाँ पर क्लब घर दिखाई दिया है और फिर उन्होंने सोचा था कि क्लब घर में बड़े बड़े आदमी खेलते हैं और मैमे भी खेलती है और वहाँ पर मैमे क्रिकेट भी खेलती है।
ये देखकर उन बच्चों को बड़ा आश्चर्य हुआ और मोहसिन कहता है कि अरे, अगर मेरी अम्मा के हाथ में बैट दिया जाए ना तो मेरी अम्मा लुढ़क जाएगी। मोहसिन भी कहता है कि अरे हाँ, मेरी अम्मा तो मनो आटा पीस लेती है, लेकिन अगर बैट पकड़ेगी ना तो वो तुरंत लुढ़क जाएगी। और इस तरह से इस बात पर जब चर्चा हो रही है तब महमूद कहता है कि हाँ, हमारी माँ तो उछल कूद भी नहीं सकती है, मैं मैं कैसे उछल कूदती है, कैसे अच्छे से क्रिकेट खेल लेती है। तब महमूद कहता है कि अरे उस दिन जब मेरी गाय खुल गई थी तो मेरी अम्मा इतना तेज़ दौड़ी कि मैं अम्मा को भी पकड़ नहीं सका। और इस तरह से हमारी माँ जो कर सकती है वो मैं मैं नहीं कर सकती। इस बात पर भी चर्चा करते हैं और सोचते हैं कि मेरी माँ रोज़ कुएँ से कितना सारा पानी निकालती है, पानी भरती है, अगर हम इन मेमे को ये काम बताएं तो वो नहीं कर सकती। और इस तरह से ये सारी चर्चा शुरू है, आगे चले जा रहे हैं और अचानक मेले में मिठाइयों की दुकानें नज़र आई है। काफ़ी दुकानें हैं और हर दुकान में बहुत सारी मिठाई रखी हुई है, मनो की मनो मिठाई रखी हुई है। और फिर बच्चे सोचते हैं कि अरे इतनी मिठाई कौन खाता होगा। अब इस बात पर चर्चा होने लगी है। और फिर वहाँ पर मोहसिन कहता है कि अरे तुम्हें पता नहीं है, इतनी सारी मिठाई केवल आदमी नहीं खाते हैं, जो मिठाई बच जाती है उस मिठाई को आकर रात में जिन्नात खरीद लेते हैं। आप लोगों को पता है कि जिन्नात बहुत खतरनाक होता है। और इस तरह से ये जिन्नात रात को हर दुकान में जाता है, वहाँ पर बची हुई सारी मिठाई पैसे लेकर ख़रीदता है। और इस तरह से जिन्नात मिठाई कैसे ख़रीदता होगा, उसके पास पैसे कहाँ से आते होंगे, ये सारे प्रश्न हमीद के मन में उत्पन्न होते हैं। और तब महमूद और मोहसिन कहते हैं कि अरे उनके पास पैसों की कमी नहीं होती, उनके पास हीरे जवाहरात होती है, वो तो बहुत बड़े होते हैं, उनका आकार आसमान तक भी हो सकता है और अगर वो चाहते हैं तो लोटे में भी घुस सकते हैं, इतना आकार उनका हो सकता है, उनके पास बहुत बड़ी शक्ति होती है। और बाद में महमूद एक उदाहरण देता है कि जो हमारे चौधरी है उनके काबू में बहुत सारे जिन्नात हैं, जब भी कोई चोरी हो जाती है तो वो जिन्नात से ही उस बात का पता लगा लेते हैं कि चोरी किसने की है। और अपने ही गांव का जो एक जुमराती शेख है उसका उदाहरण देते हैं कि तीस दिन पहले उसकी गाय चोरी हो गई थी, उसने बहुत ढूंढा लेकिन नहीं मिला और अंत में वो चौधरी के पास गया और चौधरी ने दूसरे ही दिन उसके गाय का पता लगा दिया। अर्थात जो जिन्नात है उसकी मदद से चौधरी अली बहुत सारे काम करते हैं, ये चर्चा वहाँ पर होती है। आगे वहाँ पर उन्हें पुलिस लाइन दिखाई देती है। अब पुलिस लाइन देखकर भी उनकी चर्चा शुरू हो जाती है। मतलब देखिए कि छोटे बच्चे कितने होशियार होते हैं, जिज्ञासा जो होती है वो हमेशा उनके मन में रहती है। और पुलिस लाइन जब देखी है तो वहाँ पर जो कांस्टेबल है उन्हें देखकर चर्चा होने लगी है। वहाँ पर वो कवायदें कर रहे हैं और इस तरह से हमीद से बच्चे कहते कि देखो ये जो होते हैं ना पुलिस, वो रात भर जगते हैं और चोरी नहीं होने देते। तब महमूद कहता है कि अरे कुछ नहीं, ये एक गली में जगते हैं और दूसरी गली में वो चोरी करवाते हैं, मतलब चोर चोरों से ये मिले हुए होते हैं, उन दोनों की मिली भगत होती है और इस तरह से चोरी कराने का कार्य इन्हीं के माध्यम से किया जाता है। तब मोहसिन कहता है कि अरे इन्हें तनख्वाह बहुत ज़्यादा नहीं मिलती, फिर भी इनके पास बहुत ज़्यादा पैसे होते हैं। मेरे मामू जो है वो भी पुलिस में थे, उन्हें केवल बीस रुपये तनख्वाह मिलती थी, लेकिन मेरे मामू पचास रुपये घर पर भेजते थे। तो एक दिन मैंने अपने मामू से पूछ लिया कि मामू आपको तो तनख्वाह केवल बीस रुपये मिलती है, आप पचास रुपये कैसे भेजते हो? तब मामू ने कहा था कि सब अल्लाह की कृपा है, लेकिन उसके बाद उन्होंने मुझे बोला था कि अगर हम लोग चाहें तो एक दिन में लाख भी कमा सकते हैं, लेकिन हम इतना नहीं कमाते हैं, जितनी आवश्यकता है उतना ही हम कमा लेते हैं। और इस तरह से आगे जाकर एक महत्वपूर्ण मुद्दे पर बच्चों में चर्चा होती है। और फिर मोहसिन वहाँ पर कहता है कि देखिए कि हराम की कमाई हराम की होती है। मेरे मामू ने रिश्वत लेकर पैसा कमाया, लेकिन एक दिन मेरे मामू के घर में आग लग गई और इसमें सब कुछ नष्ट हो गया। घर में एक बर्तन तक नहीं बचा था और उन्हें पेड़ के नीचे सोना पड़ा। कुछ दूने के बाद उन्होंने सौ रुपये उधार लिए और उसे कुछ बर्तन खरीदे। अब सौ रुपये कितने होते हैं ये भी बच्चों को पता नहीं है और इसलिए हमीद पूछता है कि पचास सौ से ज़्यादा होते हैं क्या? तब मोहसिन कहता कि अरे हाँ, दोनों में बहुत फ़र्क होता है। पचास रुपये जो होते हैं वो एक थैली में आते हैं और सौ रुपये जो होते हैं वो दो थैली में भी नहीं आते। और इस तरह से अत्यंत महत्वपूर्ण विषय पर ये बच्चे चर्चा करते हैं। अब प्रत्यक्ष Idgah जाने वाली टोलियाँ नज़र आने लगी है। काफ़ी भड़कीले रंग बिरंगे कपड़े इन लोगों ने पहने हुए हैं और इस तरह से अब एक घनी बस्ती लगी है। कुछ लोग तांगे पर सवार होकर आए हैं, कुछ गाड़ी पर सवार होकर आए हैं, कुछ साइकिल पर सवार होकर आए हैं और कुछ पैदल आए हैं, लेकिन सब लोगों ने इत्र लगाया हुआ है। इत्र का मतलब होता है परफ्यूम। और इस तरह से अब प्रत्यक्ष वो Idgah मैदान पर आ चुके हैं, जहाँ पर जाजिम बिछाया हुआ है। जाजिम मतलब फर्श पर बिछाई जाने वाली चादर। और इस तरह से जो जो नमाज पढ़ने के लिए आए हुए हैं वो सारे एक कतार में बैठ जाते हैं, दूसरी कतार में, तीसरी कतार में, इस तरह से आने वाले हर कोई पीछे जाकर बैठते हैं। और अब जाजिम भी ख़त्म हो चुका है। जाजिम ख़त्म होने के बाद कुछ लोग ज़मीन पर बैठ जाते हैं और प्रत्यक्ष रूप से अब नमाज पढ़ना प्रारंभ हो जाता है। देखिए, आप लोगों ने देखा होगा नमाज़ पढ़ते हुए बहुत सुंदरता से ये लोग नमाज पढ़ते हैं। सिस्ते में सिर झुकता है, लाखों सर एक साथ झुकते हैं और एक साथ ऊपर आते हैं, जैसे कि इन लोगों ने पहले बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की हो। इस तरह से कवायद जैसा उनका लगता है। और इस तरह से सभी लोगों ने नमाज़ पढ़ ली है और नमाज़ ख़त्म होने के बाद लाखों लोग एक दूसरे के गले मिले हैं।
एक दूसरे के उन्होंने बधाई दी है। अब नमाज़ ख़त्म हो जाने के बाद सबसे महत्वपूर्ण बच्चों के लिए है कि अब उन्हें खिलौने खरीदने हैं और मिठाई खरीदनी है। अब सबसे पहले जब वो निकले हैं तो उन्हें हिंडोला दिखाई दिया। एक एक पैसा देकर वो हिंडोला में बैठ जाते हैं। महमूद, मोहसिन, नूरे, सम्मी सब बैठ जाते हैं, बड़े लोग भी बैठ जाते हैं, लेकिन हामिद नहीं बैठता है। उसका जी ललचाता है, लेकिन उसके पास केवल तीन पैसे हैं और इसलिए वो हिंडोला में नहीं बैठता। ऊँट है, घोड़े हैं, सब पर वह बैठ जाते हैं, लेकिन हामिद नहीं बैठता है और मन ही मन में सोचता है कि कितने लालची है मेरे दोस्त, मुझे किसी ने कहा भी नहीं कि हिंडोला में बैठो, ऊँट पर बैठो। और इस तरह से ग्रामीणों का दल इस मामले में बड़ा उत्सुक है। सभी इस बात का मज़ा लेते हैं और इस तरह से आगे जाकर खिलौनों की दुकान उन्हें दिखाई देती है। तरह तरह के खिलौने रखे हुए हैं। राजा है, वकील है, धोबन है, सिपाही है और अन्य कई खिलौने हैं, लेकिन महमूद जो है वो सिपाही खरीद लेता है। सिपाही जिसने वर्दी पहनी हुई है, जिसने टोपी पहनी हुई है और कंधे पर बंदूक है, जो बेहद सुंदर दिख रहा है। जो महमूद है उसने भिश्ती खरीद ली है। भिश्ती मतलब आ, मशक ढोने वाला व्यक्ति। मशक जो होता है खाल से बनाई हुई एक थैली होती है, जिस थैली में पानी भरा जाता है और जो व्यक्ति पानी भरता है उसे भिश्ती कहा जाता है। तो वो भिश्ती खरीद लेता है। भिश्ती जो झुका हुआ है, जिसके हाथ में मशक है और उसके चेहरे पर मुस्कान है और लग रहा है कि अभी ये शायद गाना गाएगा। बाद में जो सामी है वो धोबन खरीदते हैं और नूरे जो है वो वकील खरीदता है, जिसने अचकन पहनी हुई है और सफ़ेद कपड़े उसने डाले हुए हैं, जैसे कि वो मुकदमा लड़ने के लिए जाने वाला हो। इस तरह से इन चारों बच्चों ने ये खिलौने खरीदे हैं, परंतु अब हामिद ने यहाँ पर कुछ भी नहीं खरीदा है, बल्कि इन खिलौनों को देखकर हामिद निंदा करता है और फिर वो कहता है कि ये तो मिट्टी के खिलौने हैं, ये मिट्टी में ही मिलने वाले हैं। और इस तरह से अब आगे जाकर मिठाइयाँ, अब देखिए पंद्रह पैसे है, बारह पैसे है, दस पैसे है, लेकिन तीन पैसे वाला व्यक्ति क्या करेगा। और इस तरह से जो मोहसिन है उसने गुलाब जामुन खरीदी है, रेवड़ियाँ खरीदी है और सोहन हलवा खरीदा है। अब जब ये बच्चे खा रहे हैं तो इसमें से किसी ने भी हामिद को शेयर नहीं किया है, तीनों अपना अपना खा रहे हैं। लेकिन एक बार मोहसिन जो है वो हामिद के साथ मजाक करता है और उसे कहता है कि ले हामिद रेवड़ी ले। बेचारा आगे जाता है, उसे पता था कि मोहसिन का हृदय इतना बड़ा नहीं है कि वो मुझे रेवड़ी देगा, लेकिन जब वो हाथ आगे करता है तो उसी समय वो हाथ पीछे करा लेता है और खुद के मुँह में वो रेवड़ी डाल देता है और इस बात पर सभी उस पर खिलखिलाकर हंसते हैं और बेचारा हामिद जो है काफ़ी दुखी हो जाता है।
अब वो सोचता है कि ठीक है, मिठाई कोई अच्छी बात नहीं होती है, मैंने किताबों में पढ़ा है कि मिठाई खाने से दांत खराब हो जाते हैं और इसलिए मुझे मिठाई नहीं खानी है। और इस तरह से मिठाई के बाद लोहे की दुकानें आ जाती है। अब लोहे की दुकान आ चुकी है, इसलिए वहाँ पर किसी को रुकने का कोई काम नहीं है। मोहसिन, महमूद, नूरे, सम्मी कोई भी नहीं रुकता है, लेकिन वहाँ पर रुक जाता है हामिद। और फिर वहाँ पर एक लड़का, पाँच साल का लड़का क्यों रुका है, उसे लोहे की दुकान पे क्या खरीदना है, ये प्रश्न उसके मन में है, हम सबके मन में है। और इस तरह से वहाँ पर उसे एक लोहे का चिमटा दिखाई देता है और फिर वो मन ही मन में सोचता है कि मेरे पास तीन पैसे हैं, मैं इस लोहे के चिमटे को ख़रीदूँगा। अब लोहे का चिमटा क्यों ख़रीदना है? तो अपनी दादी के लिए ख़रीदना है। देखिए कितना छोटा बच्चा है, लेकिन इतना छोटे होने के बावजूद भी उसकी सोच कितनी बड़ी है। बड़ों के बारे में वो कितना सोचता है और इस तरह से वह सोचता है कि मेरी दादी जब रोटी सेंकती है तो रोज़ ही उसके हाथ जल जाते हैं, अगर मैं चिमटा खरीदूंगा तो दादी के हाथ नहीं जलेंगे, उसे जो तकलीफ़ होती है वो नहीं होगी। और इस तरह से केवल दादी को ही उपयोग होगा ऐसा नहीं है, वो अगर चूल्हे में से कोयला निकालना चाहती है तो उसे उसका फ़ायदा हो सकता है, रोटी सेंकते समय उसका फ़ायदा हो सकता है। अगर किसी पड़ोसी को कोयला चाहिए गरम तो वो भी दादी दे सकती है। और इस तरह से चिमटे की उपयोगिता देखकर वो सोचता है कि मैं दादी के लिए चिमटा खरीदूंगा और इस तरह से अगर मैं चिमटा खरीद कर घर लेके जाऊंगा तो उसके बाद क्या होगा, इसके बारे में भी हामिद सोचता है। और फिर उसे लगता है कि मेरी दादी बहुत खुश हो जाएगी, इन बच्चों के जो खिलौने हैं वो टूट फूट जाएंगे, मिट्टी में मिल जाएंगे, लेकिन मेरा जो चिमटा है वो कई दिनों तक रहेगा और सबके काम में आएगा। मेरे दोस्त लालची है, उन्होंने केवल खुद के बारे में सोचा है, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा। और फिर अम्मी जो है वो चिमटा देखने के बाद बड़ी खुश हो जाएगी और फिर खुशी के मारे वो मुझे दुआ देगी। और आप लोगों को पता है कि दुआ बहुत बड़ी चीज़ होती है और इसलिए वो सोचता है कि बड़ों से जो दुआ मिलती है वो सीधा अल्लाह के दरबार में पहुंचती है। और इस तरह से ये सब उसने सोचा हुआ है। अब तक हमने कहानी का ये जो अंश देखा है उस पर आप लोगों को कुछ प्रश्न मैं बता रही हूँ। इन प्रश्नों को आपको सॉल्व करना है और उसके बाद पर गूगल क्लासरूम में आप लोगों को भेजना है। प्रश्न पहला है कि हामिद की उम्र कितनी थी? अमीना हामिद को कितने पैसे देती है? महमूद मेले में क्या खरीदता है?
तो देखिए कि इस कहानी का जो अंश हमने देखा है उसमें हमने देखा है कि प्रेमचंद जी ने लेखक का अत्यंत मनोरम चित्रण किया हुआ है, बच्चों की खुशियों का चित्रण बखूबी से किया हुआ है और इस तरह से Idgah मैदान में लाखों लोग एक दूसरे को किस तरह से बधाई देते हैं, साथ ही में <coughs> शहर का परिवेश और गांव का परिवेश, इसमें जो फ़र्क है उसका चित्रण भी किया गया है। अगली तासिका में हम लोग Idgah कहानी का जो उर्वरित अंश है उसके बारे में चर्चा करेंगे और साथ ही में हम देखेंगे कि हामिद लोहे का चिमटा खरीदता है या नहीं। अगर खरीदता है तो उसके बाद दादी उसकी प्रशंसा करती है या नहीं, ये सारी चीज़ें हम अगली तासिका में देखेंगे। धन्यवाद।